हेलो बच्चों, चलिए देखते हैं class 8 new NCERT math के अकॉर्डिंग एक्सरसाइज 7.3 का क्वेश्चन नंबर 1 क्या है। The population of a place increase to 54,000 in 2003 at a rate of 5% per annum. यहाँ पे क्या कहा है कि किसी जगह की अगर पॉपुलेशन 5% पर एनम से इंक्रीज होती है तो 2003 में वहां की पॉपुलेशन 54,000 हो जाती है। इसकी हेल्प से हमें क्या फाइंड आउट करना है फर्स्ट पार्ट में, फाइंड द पॉपुलेशन इन 2001। तो वहां पर 2001 में पॉपुलेशन कितनी थी ये हमें फाइंड आउट करना है। क्वेश्चन समझ में आ गया। अब सबसे पहले मैं यहां पे आपको एक बार कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला समझाता हूं, उसको हम इस टाइप के क्वेश्चन में कैसे यूज कर सकते हैं बच्चों। सबसे पहले देखो हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, जो अमाउंट होता है वो इज इक्वल टू होता है principal into one plus R by hundred इसकी पावर टी। अब सबसे पहले पी का मतलब समझो, प्रिंसिपल क्या होता है। अब मैंने क्या किया, मैंने किसी को मान लो दस हजार रुपए, टेन थाउजेंड रुपीज बोरो दे दिए, उधार दे दिए, तो वो हमारा क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल हो जाएगा। ये हो गया हमारा टेन थाउजेंड रुपीज। अब उसने दो महीने के लिए या एक साल के लिए लिए हैं वो, ठीक है, टाइम दे दिया एक साल या दो साल, टू ईयर या वन ईयर के लिए, तो वो टाइम हो जाएगा, time is equal to one year हो या टू ईयर हो। अब मैं उसको इंटरेस्ट बताऊंगा कि भाई मैं फाइव परसेंट का इंटरेस्ट लूंगा या टू परसेंट का इंटरेस्ट लूंगा या थ्री परसेंट का लूंगा, तो वो होता है हमारा रेट। तो रेट क्या हो गया यहाँ पे टू परसेंट मान लिया हमने, उसको इंटरेस्ट पे उसको रुपए दिए हैं। अब क्या होगा, एक साल के बाद वो कुछ ना कुछ मुझे इंटरेस्ट ऐड करके देगा। मान लो इसका इंटरेस्ट जो है टू थाउजेंड रुपीज बन गया, तो वो मुझे टोटल रुपए कितने देगा, अमाउंट जो आएगा मेरे पास वो किसके इक्वल आएगा, प्रिंसिपल प्लस में कंपाउंड इंटरेस्ट। ऐसा ही निकलता है। ये चीजें पता लग गई आपको सारी की सारी। अब देखो यहां पे कैसे यूज करेंगे हम। यहां पे क्या कहा है उसने कि 2003 में 2003 में कितनी पॉपुलेशन है, 54,000। ठीक है बच्चों, अब हमें फाइंड आउट करनी है 2001 में, 2001 में कितनी होगी और 2005 में कितनी होगी। सेकंड पार्ट में यह पूछा गया है। तो भाई ध्यान से देखो, यहां पे 2003 में 54,000 थी, तो 2001 में क्या होगी, कम होगी ना, तो यहां पे क्या होगी हमारी, डिक्रीज हो रही है, और यहां पे क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। और टाइम कितना है दोनों के बीच में, यहां पे भी टू ईयर है और यहां पे भी टू ईयर है। बेसिक चीजें पता चल गई। अब ये क्या है हमारा 2003 में, ये हमारा एक तरीके से अमाउंट है, हमें प्रिंसिपल बताना है कि 2001 में कितना था, पी की वैल्यू बतानी है। अब इसको कर लेते हैं सिंप्लीफाई एक बार। ध्यान से देखो हमें क्या करना है, यहां पे प्रिंसिपल की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। अमाउंट हमें दे रखा है 54,000, और रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या दे रखा है, मतलब जिससे हमारी पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है, आर इक्वल टू है 5%, और टाइम कितना हुआ बच्चों, 2 ईयर। ये बात समझ में आ गई या नहीं आ गई? बस अब हमें सिंपली फॉर्मूला लगाना है अपना। क्या होता है, amount equal to principal into 1 plus R by hundred इसकी पावर टी। सिंप्लीफाई कर लेते हैं। अमाउंट कितना है 54,000 इक्वल टू प्रिंसिपल हमें फाइंड आउट करना है, मतलब पॉपुलेशन, 1 प्लस रेट क्या है 5%, 5 बाई हंड्रेड, और टाइम कितना दे रखा है 2 ईयर। सिंप्लीफाई कर लेंगे, 5 1 जब 5, 5 से इसको कट करेंगे 20, तो यहां पे क्या आ गया मेरे पास 54,000 इक्वल टू P into 20 की 1 से मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों 20, और 1 ऐड करेंगे तो 21 बाई 20 इसकी पावर 2। इसको सिंप्लीफाई कर लो, 54,000 equal to P multiply 21 by 20 की पावर कितनी दे रखी है यहाँ पे 2 दे रखी है बच्चों। इसका मतलब क्या है 21 by 20 into twenty one by twenty, इसकी 2 टाइम्स मल्टीप्लाई हो जाएगी। अब P की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है तो इन वैल्यूज को इस तरफ ले जाते हैं। तो यहाँ पे क्या आ गया 54,000 मल्टीप्लाई 20 मल्टीप्लाई 20 और divide by 21 multiply 21 is equal to P। अब यहां पे इसको सिंप्लीफाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। यहां पे देखो ये किस पे जा रहा है हमारा, ये हमारा 3 से कैंसिल आउट हो रहा है, 3 7 जा 21, 3 से कट होगा तो यहां पे क्या आ गया मेरे पास 3 1 जा 3, 24 हो गया, 3 8 जा 24, तो ये आ गए मेरे पास 18,000। फिर 3 से कट हो रहा है, 3 7 जा 21, फिर 3 से कटे कट करेंगे तो इसको कितना आ गया मेरे पास 6,000। तो P is equal to क्या आ गया बच्चों, 6 2 जा 12, 12 2 जा 24, और कितने टाइम्स जीरो है 5 टाइम्स जीरो, डिवाइड बाय 7 7 जा क्या हो गया 49। अब इसको डिवाइड करेंगे तो P की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी 48,979.59 नियर अबाउट ये वैल्यू आएगी बच्चों। अब देखो यहां पे पॉपुलेशन क्या आ गई हमारी, डेसिमल में आ गई, पॉपुलेशन तो डेसिमल में नहीं हो सकती, तो हम इसको राउंड ऑफ करके लिखेंगे। ये 79.50 से बड़ा है तो इसमें हम इसको क्या लिख देंगे, प्रिंसिपल इज इक्वल टू या फिर पॉपुलेशन इज इक्वल टू 48,980 और इसको साथ में लिख देंगे अप्रोक्स। अप्रोक्स का मतलब नियर अबाउट ये पॉपुलेशन होगी वहां पे 2001 में। अब सेकंड पार्ट के अंदर देखो क्या है, what would be its population in 2005। तो 2005 में पॉपुलेशन कितनी हो जाएगी, देखो ध्यान से, 2003 में कितनी है 54,000, 2005 में कितनी हो जाएगी, ये हमें फाइंड आउट करना है। अब आपको यहां पे ध्यान देना, ये अब प्रिंसिपल का काम करेगा, ये हमारा अमाउंट। अमाउंट अब यहां पे हमें सेकंड पार्ट में फाइंड आउट करना है। ठीक है, एक तरीके से मैंने क्या किया, 54,000 रुपीज उधार दिए हैं किसी को, 5% इंक्रीज हो जाएगा रेट है हमारा, तो हमें 2005 में दो साल बाद कितना अमाउंट मिलेगा, एक तरीके से ये क्वेश्चन है हमारा। तो यहां पे देखो P की वैल्यू क्या दे रखी है हमें, 54,000। ध्यान देना है, बस यही है हमारा फर्स्ट और सेकंड पार्ट में डिफरेंस। अमाउंट हमें फाइंड आउट करना है, रेट क्या दे रखा है 5% का है भाई, और टाइम इज इक्वल टू क्या है 2 ईयर। तो यहां पे 2 ईयर के बाद हमें बताना है कि कितनी पॉपुलेशन हो जाएगी। तो सबसे पहले देखो हमें क्या करना पड़ेगा, यहां पे फॉर्मूला अपना अपना अप्लाई करना पड़ेगा। Amount equal to principal into one plus R by hundred इसकी पावर टी। तो यहां पे देखो अमाउंट हमें फाइंड आउट करना है, इज इक्वल टू प्रिंसिपल कितना है 54,000 मल्टीप्लाई वन प्लस रेट कितना है 5%, फाइव बाई हंड्रेड इसकी पावर टी कितना है 2। फाइव वन जब फाइव, फाइव से इसको कट करेंगे 20 आ गया। तो अमाउंट इज इक्वल टू क्या आ गया 54,000 मल्टीप्लाई 21 की वन से मल्टीप्लाई 20 और 1 ऐड करेंगे तो 21 बाई 20 इसकी पावर 2। सिंप्लीफाई कर लो, amount is equal to 54,000 multiply 21 by 20 multiply 21 by 20। Zero से जीरो कैंसिल आउट हो गई हमारी, 2 से इसको कट करेंगे तो क्या आ गया यहाँ पे 270, फिर 2 से कट करेंगे 2 वन जा 2, 2 वन जा 2, 2 थ्री जा 6 और 10, 2 फाइव जा 10। तो अमाउंट इक्वल टू कितना आ गया मेरा 135 मल्टीप्लाई 21 मल्टीप्लाई 21। अब इन सभी की मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास अमाउंट कितना आ गया 59,535। तो ये हो जाएगी हमारी पॉपुलेशन, पॉपुलेशन इन 2005। ये हमारा आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं क्या है। In a laboratory the count of bacteria in a certain experiment was increase at the rate of 2.5% per hour. यहां पे कहा है कि किसी लेबोरेटरी के अंदर एक एक्सपेरिमेंट चल रहा है और उस एक्सपेरिमेंट में जो बैक्टीरिया है वो 2.5% पर आवर से इंक्रीज हो रहे हैं। Find the bacteria at the end of 2 hour if the count was initially 5,06,000। तो हमें बताना है कि 2 घंटे बाद वो बैक्टीरिया कितने हो जाएंगे अगर इनिशियली मतलब स्टार्टिंग में 5,06,000 बैक्टीरिया थे तो। ठीक है भाई, अब यहां पे हम कंपाउंड इंटरेस्ट वाला फॉर्मूला लगाएंगे। स्टार्टिंग में हमारे पास क्या दे रखे हैं बैक्टीरिया 5,06,000, तो ये हो गया हमारा प्रिंसिपल।
फाइव लाख सिक्स थाउजेंड हमारे क्या थे, बैक्टीरिया थे। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या दे रखा है हमें एक तरीके से, जिससे इंक्रीज हो रहे हैं 2.5%, ठीक है। उसके बाद हमें टोटल टाइम कितना दे रखा है, time is equal to 2 hour, और हमें यहां पे एक ही वैल्यू बतानी है कि 2 आवर बाद कितने बैक्टीरिया हो जाएंगे। तो हमें सिंपली फॉर्मूला लगा लेना है, amount equal to principal into one plus R by hundred इसकी पावर टी। तो अप्लाई कर लेते हैं, अमाउंट इक्वल टू पी की वैल्यू क्या है five lakh six thousand into one plus R की वैल्यू क्या है 2.5 डिवाइड बाय 100 इसकी पावर टी, टी की वैल्यू क्या है 2 है। पॉइंट रिमूव करेंगे तो यहां पे क्या आ जाएगा, नीचे एक जीरो और आ जाएगी। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो तो amount equal to five lakh six thousand into one plus twenty five by thousand इसकी पावर 2। अब इसको सिंप्लीफाई करो, 25 वन जा 25, इसको कट करेंगे तो किस पे आएगा, 40 पे। तो finally amount is equal to क्या आ गया मेरे पास, five lakh six thousand into one plus one by forty इसकी पावर 2। तो ए इज इक्वल टू क्या आ गया, फाइव लाख सिक्स थाउजेंड, फोर्टी की 1 से मल्टीप्लाई 40 और 1 ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा 41 बाय 40 इसकी पावर 2। अब इसको सिंप्लीफाई कर देते हैं तो five lakh six thousand multiply इसकी पावर 2 है तो बच्चों इसको 2 टाइम्स लिखेंगे, 41 by forty multiply 41 by forty, zero से जीरो कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल। अब इसको और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, अगर ये कैंसिल आउट हो रहा है तो यहां पे कट करते हैं, इसको 4 से कट करते हैं, 4 से कट करेंगे 4 वन जा 4, यहाँ पे 10 हो गया, 4 टू जा 8, 26 हो गया, 4 सिक्स जा 20, यहाँ पे 20 हो गया, 4 फाइव जा 20। तो मेरे पास फाइनली वैल्यू क्या आ गई, A is equal to 1265 multiply 41 multiply 41 divide by 4। अब इसको अगर मैं सिंप्लीफाई करता हूं, अब यहां पे वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास, a equal to twenty one lakh twenty six thousand four hundred sixty five divide by 4। ठीक है, इसको 4 से डिवाइड कर लेते हैं, 4 से डिवाइड करेंगे तो 4 फाइव जा 20, 1 हो गया कैरी 1, 12 हो गया, 4 थ्री जा 12, फिर 4 वन जा 4, फिर 4 सिक्स जा 24, फिर 4 वन जा 4, 4 सिक्स जा 24, फिर पॉइंट, फिर 2 और फिर 5। तो हमारे पास जो वैल्यू आई वो क्या आ गई, five lakh thirty one thousand six hundred sixteen point two five.
अब डेसिमल में तो हमारे बैक्टीरिया हो नहीं सकते, तो ये एक कंप्लीट वैल्यू हमें लेनी है, 0.25 है जो कि 0.50 से काफी कम है, तो हम इस वैल्यू को यहां पे हटा देंगे। तो हमारे पास फाइनल वैल्यू जो आ जाएगी वो क्या आ जाएगी, five lakh thirty one thousand six hundred sixteen, और इसको लिख देंगे अप्रोक्स। अप्रोक्स का मतलब होता है कि नियर अबाउट वैल्यू, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगी, फाइनल वैल्यू आ जाएगी। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं क्या है। A scooter was bought at rupees forty two thousand, its value depreciated at the rate of eight percent per annum, find its value after one year. यहां पे क्या कहा है, एक स्कूटर को फोर्टी टू थाउजेंड रुपीज में खरीदा गया है और उसकी वैल्यू एट परसेंट पर एनम से कम हो रही है, तो उसकी कीमत हमें एक साल के बाद बतानी है कि उस स्कूटर की वैल्यू जो है आफ्टर वन ईयर कितनी होगी। अब आपको भी पता है कोई भी हम नई कार या नई बाइक खरीद के लाते हैं या स्कूटर खरीद के लाते हैं तो टाइम टू टाइम उसकी वैल्यू कम होती चली जाती है। तो ऐसे ही यहाँ पे फोर्टी टू थाउजेंड रुपीज का स्कूटर खरीदा गया है, तो एक साल बाद उसकी वैल्यू कितनी कम हो जाएगी ये हमें बतानी है। तो देखो यहाँ पे ये क्या है, हमारा प्रिंसिपल दे रखा है एक तरीके से, तो प्रिंसिपल इक्वल टू क्या है, फोर्टी टू थाउजेंड रुपीज। रेट क्या दे रखा है यहाँ पे, आर इक्वल टू एट परसेंट दे रखा है हमें, जिससे हमारी वैल्यू क्या है, डिक्रीज हो रही है। और टाइम कितना है बच्चों, वन ईयर। एक साल बाद हमें बतानी है कि उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी। तो सिंपल सी बात है, amount equal to principal into one, यहां पे प्लस यूज नहीं करेंगे हम, देखो वैल्यू डिक्रीज हो रही है, कम हो रही है, तो हम क्या करेंगे यहां पे माइनस करेंगे, one minus R by hundred इसकी पावर टी। तो जहां पे भी डिक्रीज की, डेप्रिसिएट की बात आए तो वहां पे फॉर्मूले में माइनस यूज होता है, जहां पे भी इंक्रीमेंट या इंक्रीज की बात आए तो वहां पे हमारा यहां पे प्लस यूज होता है। ठीक है बच्चों, ध्यान रखना। अब यहां पे ए की वैल्यू हमें निकालनी है, ए इक्वल टू प्रिंसिपल क्या है forty two thousand into one minus rate क्या है एट बाई हंड्रेड और इसकी पावर टी, टाइम कितना है वन ईयर। सिंप्लीफाई कर लेते हैं इसको, तो यहां पे क्या आ जाएगा फोर टू जा एट और फोर से कट करेंगे तो twenty five. Amount equal to forty two thousand into क्या आएगा यहां पे ट्वेंटी फाइव की वन से मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव माइनस टू करेंगे तो क्या हो जाएगा ट्वेंटी थ्री, तो ट्वेंटी थ्री बाई ट्वेंटी फाइव इसकी पावर वन। सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो amount equal to forty two thousand multiply twenty three by twenty five. अब इसको सिंप्लीफाई कर लो, ट्वेंटी फाइव से कट करेंगे इसको तो ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, यहां पे भी ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, फिर कितना हो गया यहाँ पे सेवनटीन, वन सेवेंटी हो गया, फिर सिक्स पे जाएगा, फिर एट पे और जीरो। तो अमाउंट इक्वल टू क्या आ गया सिक्सटीन हंड्रेड एट्टी मल्टीप्लाई ट्वेंटी थ्री। तो फाइनली वैल्यू क्या आ गई हमारे पास thirty eight thousand six hundred forty rupees.
तो एक साल के बाद उस स्कूटर की कीमत क्या हो जाएगी? Thirty eight thousand six hundred forty rupees. ठीक है, समझ में आ गया? चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्लास ट्वेल्थ तक की वीडियो आपको नेक्सा क्लासेस पे मिल जाएंगी। अब बच्चों देखो इसको सिंप्लीफाई कैसे किया जाता है वो दिखा देता हूं एक बार। यहां पे क्या है, one minus two by twenty five, इसको अपन में वन मान लो, एलसीएम कितना आ गया ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को वन से डिवाइड किया ट्वेंटी फाइव, वन से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी फाइव, माइनस ट्वेंटी फाइव को ट्वेंटी फाइव से डिवाइड किया वन, वन की टू से मल्टीप्लाई टू, तो कितना आ गया ट्वेंटी थ्री बाय ट्वेंटी फाइव। ऐसे लिखा जाता है। ये एक्स्ट्रा था सिंप्लीफाई करने के लिए। समझ में आ गया? चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। Thank you students for your love and support. अपने फ्रेंड्स में जरूर शेयर करना।